आज पूरा देश जैस्ट पूरिमा के दिन संत कभीरदास की जयनती मना रहा है। संत कभीरदास परसिद समाज सुधारक कवी और संत थे। कभीरदास जी का जन्म 1398 में हुआ था जबकि उनका निधन 1518 में मघहर में हुआ। माना जाता है कि उनके लेखन का समाज पर बड़ा प्रभाव है। जबकि आज वाटसेप के जमाने में भी लोग संत कभीर के दोहे खूब लिख कर भेजते हैं। आज के अपनी इस रिपोर्ट में हम आपको ऐसे ही कुछ दोहे बताने जा रहे हैं। जो आपने सुने तो कई बार होंगे मगर हो सकता है कि आप शायद ही जानते हों कि ये दोहे तेरवी शताबदी में पैदा होने वाले संत कभीर दास द्वारा लिखे गए थे। चाह मिटी, चिंता मिटी, मनवा बेपरवा, जिसको कुछ नहीं चाहिए, वह है शहनशाँ। अर्थ में कभीर दास जी के कहने का मतलब है कि जब से पाने की चाह और चिंता मिट गई है, तब से मन बेपरवा हो गया है। इस संसार में जिसे कुछ नहीं चाहिए, बस वही सबसे बड़ा शहनशा है। गुरू गोविंद दोवू खड़े, काके लागू पाएं, बलिहारी गुरू आपने गोविंद दियो मिलाए। कबीर के इस दोहे का अर्थ है कि अगर हमारे सामने गुरू और भगवान दोनों एक साथ खड़े हो तो आप किस के चरण इस परश करेंगे। गुरू ने अपने ग्यान से ही हमें भगवान से मिलने का रास्ता बताया है इसलिए गुरू की महिमा भगवान से भी उपर है और हमें गुरू के चरण इस परश करने चाहिए। अर्थ में कबीर दास जी के कहने का मतलब है कि इनसान को ऐसी भाशा बोलनी चाहिए जो सुनने वाले के मन को बहुत अच्छी लगे ऐसी भाशा दूसरे लोगों को तो खुशी पहुचाती ही है इसके साथ ही खुद को भी बड़े आनंद का अनुभव होता है। बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया कोई जो मन देखा अपना मुझसे बुरा न कोई इस दोहे का अर्थ है कि मैं सारा जीवन दूसरों की बुराईया देखने में लगा रहा लेकिन जब मैंने खुद अपने मन में जहांक कर देखा तो पाया कि मुझसे बुरा कोई इनसान नहीं है मैं ही सबसे स्वारती और बुरा हूं अर्थात हम लोग दूसरों की बुराईयां बहुत देखते हैं लेकिन अगर खुद के अंदर ज्छाक कर देखें तो पाएंगे कि हमसे बुरा इनसान कोई नहीं है दुख में सुमीरन सब करें, सुख में करें न कोए, जो सुख में सुमीरन करें, तो दुख काहे का होए इसका अर्थ है, दुख में हर इंसान इश्वर को याद करता है, लेकिन सुख में सब इश्वर को भूल जाते हैं अगर सुख में भी इश्वर को याद करो तो दुख कभी आएगा ही नहीं अर्थ में कबीरदास के कहने का मतलब है कि हमारे पास समय बहुत कम है जो काम कल करना है वो आज करो और जो काम आज करना है वो अभी करो क्योंकि पता नहीं कब क्या हो जाए दोस्तों संतकवीरदास के बारे में एक और बात कही जाती है कि वो अंदविश्वास के सक्त खिलाफ थे और उन्होंने अपनी धारधार लेखनी से अंदविश्वास के खिलाफ भी कई दोहे लिखे थे मगर वो हम आपको अपनी किसी अगली रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर आपने संतकवीरदास के बारे में पढ़ा है और उनका कोई दोहा आपको बहुत पसंद है तो आप उसे आप हमारे कमिट बॉक्स में जरूर लिखेगा ताकि अगली रिपोर्ट में हम आपके नाम के साथ उस दोहे को शामिल कर सकें दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और हाँ दोस्तों इससे पहले एक वीडियो हमने आपके साथ शेयर की थी जिसमें धर्मांतरण कर नवीन से नवेद बने युवक के बारे में बताया था वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है उस वीडियो को भी देखकर आप अपनी राय कमिट बॉक्स में दे सकते हैं